नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नीलगाय के आतंक से परेशान है पलामू गढ़वा के किसान। पलामू गढ़वा जिले में नीलगायों के आतंक और उत्पात से खेती करना मुश्किल हो गया है। यह समस्या लाइलाज बीमारी बन चुकी है। सैकड़ों की संख्या में नीलगाय जिले के हर क्षेत्र में विचरण करती रहती हैं। यहाँ के किसानों की गाढ़ी कमाई और मेहनत से लगाई गई फसल को चंद मिनटों में रौंद डालती हैं या अपना ग्रास बना लेती हैं। बता दें, जिले में पहले नीलगायों का आतंक सिर्फ सोन और कोयल नदी किनारे तक सीमित था, लेकिन अब नीलगायों का झुंड जिले के सभी क्षेत्रों में फैल चुका है। इससे लाखों हेक्टेयर भूमि में नीलगायों से खेती प्रभावित हो रही है। बताते चले कि गढ़वा जिले की 80 प्रतिशत आबादी कृषि पर निर्भर है। नीलगायों के द्वारा हर मौसम में खेती बर्बाद कर दी जाने से किसान हताहत और निराश हैं। नीलगायों के आतंक व उत्पात से बचाव का कोई रास्ता नहीं दिखने के कारण कई किसान खेती करना भी छोड़ रहे हैं। बता दें, नीलगायों के कारण गढ़वा जिले के उत्तरी क्षेत्र में रबी फसल की खेती पूरी तरह बंद होने के कगार पर पहुंच गई है, जबकि खरीफ में धान के अलावा दूसरी फसल लगाना किसानों के लिए जुआ खेलने के समान हो गया है। Jharkhand के 44 पुलिस अफसरों को स्वतंत्रता दिवस पर पदक देकर किया जाएगा सम्मानित। Jharkhand के 44 पुलिस अफसरों और कर्मियों को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पदक देकर सम्मानित किया जाएगा। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस 2023 के दिन मुख्यमंत्री के हाथों इन पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों को पदक दिया जाएगा। बता दें, स्वाधीनता दिवस के अवसर पर Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाले मुख्य समारोह में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Jharkhand पुलिस के 44 अफसरों और जवानों को पदक देकर सम्मानित करेंगे। जिन 44 पुलिस अफसरों और कर्मियों को वीरता के लिए पुलिस पदक और सेवा पदक प्रदान करने की घोषणा की गई है, उन सभी को 15 अगस्त के दिन Ranchi के मोराबादी मैदान में उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। रविवार को Ranchi के मोराबादी मैदान में फुल ड्रेस रिहर्सल के दौरान मेडल प्रदान कर पुलिस अफसरों और कर्मियों को सम्मानित किया गया। Ranchi में सीआरपीएफ के जवानों ने निकाली बाइक रैली। घर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने के लिए और लोगों में देशभक्ति का जज्बा जगाने के लिए रविवार को Ranchi में सीआरपीएफ के जवानों ने बाइक रैली निकाली, जिसमें सैकड़ों की संख्या में सीआरपीएफ के जवान शामिल हुए। सीआरपीएफ के जवानों ने सड़क पर बाइक रैली निकालकर घर घर तिरंगा फहराने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया। 133 बटालियन के सीआरपीएफ जवानों की ओर से बाइक रैली निकाली गई थी। इस दौरान जवानों ने लोगों से 13 अगस्त से 15 अगस्त तक अपने अपने घरों में तिरंगा फहराने की अपील की है। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा आयोजित घर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने के लिए सीआरपीएफ के 133 बटालियन के जवानों ने कैंप से बाइक रैली निकाली है।
आजसू की यशोदा देवी होगी एनडीए की उम्मीदवार। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के लिए एनडीए की ओर से प्रत्याशी की घोषणा कर दी गई है। आजसू की यशोदा देवी एनडीए की उम्मीदवार होंगी। बता दें, झामुमो की ओर से बेबी देवी से उनका मुकाबला होगा। 5 सितंबर को डुमरी में उपचुनाव में वोटिंग है, जबकि 8 सितंबर को नतीजे घोषित कर दिए जाएंगे। इसे लेकर दोनों पार्टियों की ओर से तैयारियां तेज कर दी गई है। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में एनडीए प्रत्याशी को लेकर चल रहे विभिन्न अटकलों पर आज विराम लग गया है। एनडीए की ओर से आजसू ने प्रत्याशी की घोषणा भी कर दी है। आजसू की यशोदा देवी एनडीए की उम्मीदवार होंगी। रविवार को Ranchi में प्रेस वार्ता कर आजसू ने इसकी घोषणा की है। डुमरी उपचुनाव में यशोदा देवी की टक्कर Jharkhand सरकार के मंत्री बेबी देवी से होगी। डीएसपी अजीत कुमार सिन्हा का असमय निधन। Jharkhand पुलिस को एक बड़ा सदमा लगा है। 2013 बैच के डीएसपी अजीत कुमार सिन्हा की शनिवार देर रात आकस्मिक मृत्यु हो गई। उनके असमय निधन से पुलिस महकमे में शोक की लहर है। अजीत कुमार सिन्हा लीवर की समस्या से ग्रसित थे। उनका इलाज Ranchi और हैदराबाद में भी चला, लेकिन तबीयत खराब होने के कारण दो दिनों से ड्यूटी भी नहीं जा रहे थे। शनिवार की रात उनके सीने में दर्द उठा था। जानकारी मिलने पर उनके परिजन आनन फानन में सदर अस्पताल लेकर पहुंचे, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। उनकी असमय मृत्यु से Jharkhand पुलिस के लोग सदमे में हैं। जानकारी के मुताबिक खान पान के बाबत डीएसपी अजीत को किसी तरह की बुरी आदत नहीं थी। कार्डियक अरेस्ट की वजह से मृत्यु की संभावना जताई जा रही है। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष लक्ष्मीकांत पहुंचे Ranchi. राष्ट्रीय उपाध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी का Jharkhand दौरा शुरू हो गया है। इसको लेकर रविवार सुबह वो Ranchi पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि पार्टी के विधायक दल के नेता के रूप में जो भी फैसला आएगा वह केंद्र नेतृत्व से आएगा। इस फैसले को वह सार्वजनिक करेंगे। Ranchi पहुंचने के बाद बीजेपी Jharkhand प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कहा है कि उनका काम संगठन को मजबूत करना है, क्योंकि पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा उन्हें यही जिम्मेदारी दी गई है। Jharkhand में भाजपा संगठन को एक एक व्यक्ति तक पहुंचाने के उद्देश्य से वह Ranchi पहुंचे हैं। वहीं डुमरी उपचुनाव को लेकर लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कहा है कि जल्द ही एनडीए अपने प्रत्याशी के नाम की घोषणा करेगी। 17 अगस्त से सात चरणों में बाबूलाल निकालेंगे संकल्प यात्रा। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी 17 अगस्त से 10 अक्टूबर तक Jharkhand में संकल्प यात्रा निकालने वाले हैं। इसे लेकर प्रदेश भाजपा मुख्यालय में बैठक हुई और कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई। बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पार्टी के प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने कहा है कि राज्य में जब से झामुमो और कांग्रेस की सरकार बनी है, तब से यह राज्य हत्या, लूट, भ्रष्टाचार, महिला उत्पीड़न के नए नए कीर्तिमान बना रहा है। Hemant सरकार के कुप्रबंधन और कुप्रशासन ने राज्य को अराजकता के अंधेरे में धकेल दिया है। ऐसे में राज्य की जनता को इन परिस्थितियों से मुक्ति दिलाने के लिए बाबूलाल मरांडी संकल्प यात्रा निकाल रहे हैं। 17 अगस्त को भोगनाडीह से यह यात्रा शुरू होगी।
जो 10 अक्टूबर को Ranchi के मोराबादी मैदान में भव्य सभा कर इसका समापन किया जाएगा। पुलिस अकादमी में दिवंगत डीएसपी अजीत कुमार को दी गई अंतिम सलामी। Jharkhand पुलिस में सेवा देने वाले 2013 बैच के डीएसपी अजीत कुमार सिन्हा का निधन शनिवार की देर रात हो गया। वह 2013 बैच के डीएसपी थे। वर्तमान में अजीत कुमार सिन्हा Jharkhand पुलिस अकादमी हजारीबाग में सेवा दे रहे थे। इससे पहले वह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की सुरक्षा में भी शामिल रहे थे। बड़े ही विनम्र और मधुर व्यवहार के कारण वह आम जनता के काफ़ी प्रिय पुलिस अफसर रहे हैं। अजीत कुमार सिंह की पत्नी और एक छः साल का बेटा आरंभ है। बताया जा रहा है कि अजीत कुमार सिन्हा लीवर की बीमारी से पीड़ित थे। उनका इलाज Ranchi और हैदराबाद में भी चला। तबीयत खराब होने के कारण दो दिनों से ड्यूटी पर भी नहीं जा रहे थे। शनिवार रात सीने में दर्द की शिकायत होने के बाद उन्हें सदर अस्पताल ले जाया गया। वहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। जमशेदपुर पुलिस की छापामार कार्रवाई, 400 अपराधियों पर शिकंजा। जमशेदपुर पुलिस ने शुक्रवार रात शहर में रिकॉर्ड कार्रवाई की है। इससे जिले के 400 अपराधियों के घरों पर पुलिस ने दस्तक दी और 12 बजे से तड़के 4 बजे तक 4 घंटे पूछताछ की है। उसके बाद उन सभी का विवरण एक डायरी में अंकित करने के बाद छोड़ दिया। पुलिस की टीम ने उनके लिए रात में सभी पुलिस पदाधिकारियों को हर थाने में तलब किया और तीन टीम बनाई थी। इसके लिए एसएसपी प्रभात कुमार ने आदेश जारी किया था कि जिले के हर थाने में बाहर रह रहे अपराधियों का सत्यापन किया जाए। इसी सत्यापन के आदेश के तहत वैसे लोग जिनका नाम थाना के अदालत अपराधियों की सूची में शामिल हैं, उनके बारे में पता लगाकर उनका विवरण एकत्रित किया जाए। सीएनटी एक्ट में बदलाव की तैयारी। छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट में सरकार संशोधन करेगी। इसके तहत जमीन खरीद में थाना क्षेत्र की बाध्यता समाप्त की जाएगी। आदिवासी जमीन पर बैंकों और अन्य वित्तीय संस्थानों से लोन दिलाने का प्रावधान भी किया जाएगा। सरकार ने इस पर मंथन कर लिया है। संशोधन प्रस्ताव तैयार कर इसे टीएसी की बैठक में रखा जाएगा। टीएसी से मंजूरी मिलने के बाद इसे अमली जामा पहनाया जाएगा। एक्ट में संशोधन के लिए सरकार जल्द ही प्रस्ताव तैयार करेगी। प्रस्ताव तैयार करने में संबंधित विशेषज्ञों की मदद ली जाएगी ताकि किसी प्रकार की त्रुटि न रह जाए। जमीन खरीदने की थाना क्षेत्र की बाध्यता समाप्त होने के बाद राज्य के आदिवासी एक शहर से दूसरे शहर, एक गांव से दूसरे गांव में बस सकते हैं। अभी ऐसा करने का प्रावधान नहीं है। वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी। Jharkhand की राजधानी Ranchi में आज हल्की से मध्य बारिश का अनुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र ने अपने पूर्वानुमानों में बताया है कि राज्य भर में अगले चार से पाँच दिनों तक मानसून कमजोर पड़ने के आसार हैं। ऐसे में Jharkhand के अधिकतम इलाकों में हल्के बादल छाए रहेंगे। वहीं Ranchi में मौसम को लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। Jharkhand की राजधानी के तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट देखने को मिल सकती है। वहीं चाईबासा, जमशेदपुर और सरायकेला क्षेत्र में दिन भर आसमान में बादल छाए रहेंगे। शाम के समय वज्रपात के साथ तेज वर्षा की भी संभावना है।
चाईबासा में न्यूनतम 25 और अधिकतम 32 डिग्री सेल्सियस तापमान रहने की संभावना है। युवक को पेड़ से बांधकर अधमरा होने तक पीटा। Jharkhand में एक युवक को पेड़ से बांधकर बेदम पीटे जाने का मामला सामने आया है। अधमरी हालत में पुलिस ने युवक को चार घंटे की मकसद के बाद लोगों के चंगुल से छुड़ाया। जानकारी के अनुसार बोकारो जिले के बालीडीह थाना क्षेत्र स्थित केबिन टोला में रविवार को एक युवक शरण कुमार दास को भीड़ ने पीट पीट कर अधमरा कर दिया। पीटे गए युवक पर हत्या का आरोप है। उसके पड़ोस के एक युवक ने बताया है कि आरोपी ने गांव के ही अनुसार कुमार उरांव की हत्या कर शव तालाब में फेंक दिया। लोगों का कहना था कि अनुसार कुमार उरांव के गायब होने की सूचना पाँच अगस्त को थाने में दी गई थी। पुलिस ने इस पर कोई कार्रवाई नहीं की, वरना युवक की जान बच सकती थी। धन्यवाद।